लाइफ ऑफ द नेशन कहे जाने वाला इंडियन रेलवे एशिया का सबसे बड़ा रेल नेटवर्क है। भारतीय रेलवे हर दिन देश के 7,325 स्टेशनों को पार करता है और हर दिन तेरह हजार एक सौ उनसठ पैसेंजर कैरी करता है। इसके साथ ही इंडियन रेलवे देश को सबसे अधिक रोजगार देने का भी काम करता है। लेकिन क्या आप इस बात से वाकिफ हैं कि देश की सबसे पहली ट्रेन कौन सी है और ये कहां से कहां तक चली थी? अगर नहीं तो आज इस जिज्ञासा का जवाब हम आपको देंगे। देश में पहली ट्रेन के बारे में जानने से पहले हम जान लेते हैं कि भारत में ट्रेन चलाने के लिए रेलवे प्रणाली स्थापित करने का विचार कब और कहां से आया। 1832 में ब्रिटिश भारत में एक रेलवे प्रणाली स्थापित करने का विचार पहली बार प्रस्तावित किया गया था। उस समय ब्रिटेन में रेल यात्रा अभी अपनी प्रारंभिक अवस्था में थी, लेकिन ईस्ट इंडिया कंपनी एक व्यापक रेल नेटवर्क विकसित करने के लाभों को जानती थी। एक लंबे दशक की निष्क्रियता के बाद 1844 में भारत के गवर्नर जनरल लॉर्ड हार्डिंग ने प्राइवेट उद्यमियों को एक रेल प्रणाली स्थापित करने की अनुमति दी गई थी। वर्ष 1845 तक दो कंपनियों का गठन किया गया था, जिसका नाम ईस्ट इंडियन रेलवे कंपनी और ग्रेट इंडियन पेनिनसुला रेलवे था। ये बात तो हुई देश में रेलवे प्रणाली विकसित करने की प्लानिंग की। अब बात करते हैं भारत में चलने वाली पहली ट्रेन के विषय में। भारत में पहली ट्रेन 16 अप्रैल अठारह में चलाई गई थी। ये ट्रेन छत्रपति शिवाजी टर्मिनल से ठाणे के बीच 35 किलोमीटर की दूरी तक चलाई गई थी। अगर समय की बात की जाए तो ये ट्रेन दोपहर के तीन बजकर पैंतीस मिनट पर चली और चार बजकर पैंतालीस मिनट पर ठाणे पहुंची। आपको बता दें कि पहली ट्रेन में 20 बोगियां थीं और इस ट्रेन को तीन इंजनों की मदद से चलाया गया था। अगर बात यात्रियों की हो तो इस ट्रेन में 400 यात्रियों ने सफर किया था। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो कृपया इसे लाइक करें। अधिक जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को भेजें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।